तो आज का सेशन शुरुआत करते हैं और सीक्वेंस ऑफ tenses टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। तो बेसिकली सीक्वेंस ऑफ tenses जो है दो चीज़ों पर बेस्ड है। वो दो चीज़ें क्या हैं? वो दो चीज़ें हैं मेन क्लॉज या जिसको हम इंडिपेंडेंट क्लॉज भी बोलते हैं, और डिपेंडेंट क्लॉज जिसको हम सबऑर्डिनेट क्लॉज भी बोलते हैं। मेन क्लॉज क्या होता है, डिपेंडेंट क्लॉज क्या होता है, वो अभी हम पढ़ेंगे। ये हमें समझ में आएगा तो हमें सीक्वेंस ऑफ tenses भी बहुत आसानी से समझ में आएगा। देखो, कोई भी एक सेंटेंस होता है, मैंने एक सेंटेंस लिखा, for example I do not या I don't know what he said, मुझे नहीं पता उसने क्या बोला। अगर मैं सेंटेंस को देखती हूँ तो ये जो सेंटेंस है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है बेटा। वो दो पार्ट्स कौन-कौन से हैं? पहला पार्ट है I don't know, मुझे नहीं पता, जो कि इस सेंटेंस का मेन पार्ट है। I don't know मतलब ये पूरा का पूरा सेंटेंस मुझे क्या बता रहा है कि मुझे नहीं पता इसके बारे में। दूसरा पार्ट जो है इस सेंटेंस का वो है what he said, उसने क्या बोला। तो ये जो सेंटेंस है जिसमें जो मेन पार्ट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं मेन क्लॉज। क्या नहीं पता जो उसने बोला, इसका मतलब ये जो what he said है ये इसके ऊपर डिपेंडेंट है, और तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं डिपेंडेंट क्लॉज या फिर इसको हम बोलते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो सबऑर्डिनेट क्लॉज जो होता है या डिपेंडेंट क्लॉज जो होता है वो अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकता, वेयर एज मेन क्लॉज जो होता है वो अकेले एग्जिस्ट कर सकता है। For example, he wondered that he had done it, उसे आश्चर्य हुआ कि उसने वो काम कर लिया। तो ये जो ही वंडर्ड है, जो इस सेंटेंस का मेन पार्ट है, जो ही के बारे में बता रहा है, तो ये जो ही वंडर्ड है ये बेटा मेरा क्या है? ये मेरा मेन क्लॉज या इंडिपेंडेंट क्लॉज है, जबकि that he had done it, क्या वंडर किया कि उसने वो काम कर लिया है, तो ये जो है ये मेरा सबऑर्डिनेट क्लॉज है या ये मेरा डिपेंडेंट क्लॉज है। कोई दिक्कत? अब सेंटेंस में हम पहचानेंगे कैसे कि कौन सा डिपेंडेंट क्लॉज है, कौन सा इंडिपेंडेंट क्लॉज है, क्योंकि पूरा का पूरा सीक्वेंस ऑफ tenses इसी पर बेस्ड है। तो डिपेंडेंट क्लॉज को समझने के लिए हम इसको ऐसे ऐसे समझ सकते हैं कि जितने भी यहाँ पे मैंने आपके सामने कनेक्टर्स लिखे हुए हैं, इनके आगे आने वाला सेंटेंस या इनके आगे आने वाला पार्ट जो होता है वो हमारा डिपेंडेंट होता है।
ये सारे के सारे मैंने आप सभी के सामने कनेक्टर्स लिखे हैं। इनके आगे आने वाला जो क्लॉज होता है वो डिपेंडेंट क्लॉज होता है, या फिर वो जो क्लॉज होता है वो हमारा कौन सा क्लॉज होता है, वो हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है। मैंने भी आपके सामने लिखा था व्हाट से स्टार्ट किया था, ध्यान से देखो, what he said. तो मुझे कैसे पता चला कि ये जो what he said है डिपेंडेंट क्लॉज है, क्योंकि व्हाट के आगे आने वाला जो पार्ट होता है वो डिपेंडेंट क्लॉज होता है। मैंने यहाँ पे लिखा था that he had done it. मुझे कैसे पता चला कि that he had done it subordinate clause है, क्योंकि दैट के आगे आने वाला जो वर्ड हो, जो फ्रेज होता है वो मेरा सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हो कि कौन सा मेन क्लॉज है और कौन सा सबऑर्डिनेट क्लॉज है। यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट, किसी बच्चे को कोई भी डाउट यहाँ तक कि हम कैसे पहचानेंगे सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन सा है और मेन क्लॉज कौन सा है? क्लियर सभी को? एवरीवन? यस और नो? मुझे तो आंसर्स बताते हुए चला करो कि समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तभी मैं समझ पाऊंगी कि आप लोगों को कितना समझ में आ रहा है। सो मेक श्योर सभी लोग मुझे क्लियरली बताते हुए चलेंगे। अब सबसे पहले कॉन्सेप्ट पे आते हैं, सीक्वेंस ऑफ tenses का कॉन्सेप्ट नंबर वन क्या कहता है? सीक्वेंस ऑफ tenses का concept number one, concept number one कहता है कि जो प्रिंसिपल क्लॉज है, प्रिंसिपल क्लॉज कौन सा है? जो मेन क्लॉज है, प्रिंसिपल पी ए एल आएगा, क्यों? पी ए एल का मीनिंग होता है मेन। तो जो मेन क्लॉज है अगर वो present tense में है या फ्यूचर tense में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज में कोई भी tense आ सकता है। क्या कहता है concept number one? Concept number one कहता है कि अगर जो प्रिंसिपल क्लॉज है, जो मेन क्लॉज है, वो प्रेजेंट में है या वो फ्यूचर में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज में सारे tense सही होते हैं। अभी ऐसा समझ नहीं आएगा, एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने लिखा आई से दैट, ये जो आई से है ये कौन सा क्लॉज था बेटा? ये हमारा प्रिंसिपल क्लॉज था। This was, was which clause? This was principal clause. तो अगर ये present tense में है, आई से अगर present tense में है, तो यहाँ पे ही डज इट भी सही है, ही did it भी सही है, he will do it भी सही है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर प्रिंसिपल क्लॉज मेरा present tense में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज में present tense भी आ सकता है, सबऑर्डिनेट क्लॉज में past tense भी आ सकता है और सबऑर्डिनेट tense में सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर tense भी आ सकता है। This is concept number one.
समझ आया कि अगर ये प्रेजेंट है तो वहां पे कोई भी tense आ सकता है, चाहे प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, चाहे फ्यूचर हो, तीनों के तीनों tenses सही होते हैं। सिमिलरली अगर ये फ्यूचर में भी होता, अगर ये किसमें भी होता, फ्यूचर में भी होता, I will say that, मैं क्या कहूंगी, अगर प्रिंसिपल क्लॉज आपका प्रेजेंट में हो या फिर ये अगर फ्यूचर में भी होता तो यहां पर भी कोई भी tense आ सकता था। He does it भी सही था, ही did it भी सही था, and he will do it भी सही था। प्रेजेंट भी आ सकता है, पास्ट भी आ सकता है और फ्यूचर भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। ये है concept number one, sequence of tenses का। कोई दिक्कत कॉन्सेप्ट नंबर वन में किसी को भी? अभी इसका एक्सेप्शन भी पढ़ेंगे, लेकिन क्या अभी तक कोई भी दिक्कत है? बताते हुए जाइए। एक रिक्वेस्ट भी करूंगी सभी को, पहले एक बार जल्दी से इस वीडियो को लाइक करो और सब तक शेयर करो, सब तक पहुंचा दो इस वीडियो को, जिससे कि मैक्सिमम बच्चों तक ये वीडियो पहुंच जाए। Everyone, and just give me one minute, मुझे एक मिनट दीजिए। Anyone, any problem till now? I hope नहीं है। चलिए, तो अब इसके कुछ एक्सेप्शंस पढ़ते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट नंबर वन है, नहीं नहीं इसमें एक्सेप्शंस नहीं, अगले वाले में पढ़ेंगे। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है सभी को? चलिए अब इसी चीज को एक बार देख लेते हैं। लैंग्वेज में क्या लिखा हुआ था कि प्रिंसिपल क्लॉज अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में हो तो सबऑर्डिनेट क्लॉज में कोई भी tense आ सकता है, एनी tense. इसी चीज को हमने लैंग्वेज में लिखा हुआ था। क्लियर? चलो आते हैं कॉन्सेप्ट नंबर टू पे। कॉन्सेप्ट नंबर टू जो है इस कॉन्सेप्ट का जस्ट ऑपोजिट कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट नंबर टू कहता है कि अगर जो मेन क्लॉज है, अगर जो प्रिंसिपल क्लॉज है वो पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज को भी पास्ट में ही होना पड़ेगा। वहां पर आप कोई और tense का इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब अगर यहाँ पे he said लिखा हुआ था, अगर यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, ही सेड that, अगर यहाँ पे ही सेड लिखा हुआ था, मतलब अगर ये जो प्रिंसिपल क्लॉज है, अगर ये प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में था तो आगे वाला जो क्लॉज आएगा वो भी पास्ट में ही आएगा। He said that he had done it. जो सबऑर्डिनेट क्लॉज आएगा वो भी किसमें आएगा, पास्ट में ही आएगा। तो कॉन्सेप्ट नंबर वन ये था कि अगर प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट या फ्यूचर में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज किसी भी tense में हो सकता है, लेकिन कॉन्सेप्ट नंबर टू कहता है कि अगर प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज को भी पास्ट में ही होना पड़ेगा। मतलब सबऑर्डिनेट क्लॉज में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं हो सकता है, has, is, am, are, will, shall, can, may, इन सारे के सारे शब्दों का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते हो सबऑर्डिनेट क्लॉज में अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है। मे लगा हुआ है तो उसको माइट करो, कैन लगा हुआ है उसको कुड करो, शैल को शुड करो, विल को वुड करो, हैज को हैड करो, इज एम आर को वॉज वर करो, लेकिन इनमें से आप किसी भी शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। This is concept number two of sequence of tenses. Crystal clear everyone? चलिए, अब अगर ये क्लियर हो गया है तो इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस नहीं है वैसे, एक्सेप्शंस की तरह कंसिडर किए जाते हैं, जो कि एक सिंपल सी बात है। सिंपल सी बात क्या है, इसके दो एक्सेप्शंस हैं। पहले एक्सेप्शन नंबर वन की बात करते हैं। एक्सेप्शन नंबर वन कहता है कि अगर मेरा सबऑर्डिनेट क्लॉज, अगर मेरा सबऑर्डिनेट क्लॉज एक तरह का यूनिवर्सल ट्रूथ है, भैया सच है, बदल नहीं सकते, या फिर एक तरह का फैक्ट है, किसी की कोई आदत है, कोई कहावत है, अगर मेरा सबऑर्डिनेट क्लॉज इनमें से कोई भी है तो कॉन्सेप्ट नंबर टू एप्लीकेबल नहीं होता है। इसका मतलब क्या है, सबऑर्डिनेट क्लॉज को आप किस tense में ही बनाओगे, इसको आप simple present tense में ही बनाओगे। किसी और tense में आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको simple present tense में ही बनाओगे। तब उस केस में प्रिंसिपल क्लॉज चाहे प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, चाहे फ्यूचर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सबऑर्डिनेट क्लॉज को सिर्फ और सिर्फ simple present tense में ही बनाया जाएगा। ये है exception number one of concept number two. Clear सभी को?
This is exception number one of concept number two. कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने लिखा the teacher said that the sun rises in the east. They told me that all is well that ends well. अंत भला सो सब भला। तो पहले वाले सेंटेंस में मैंने एक यूनिवर्सल ट्रूथ आपको बताया है, वो बात जो सच्चाई है। दूसरे वाले सेंटेंस में मैंने आपको एक कहावत दी है कि अंत भला सो सब भला। तो इन दोनों सेंटेंसेस पे आप देख पा रहे होंगे, ये जो प्रिंसिपल क्लॉज था ये पास्ट में था, फिर भी हमने जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है उसको सिंपल present tense में बनाया है, उसको हमने पास्ट नहीं किया है, क्योंकि इस तरह के सबऑर्डिनेट क्लॉजेस में concept number two of sequence of tenses applicable नहीं होता है। कोई दिक्कत किसी को? Any problem in exception number one? चलो एक्सेप्शन नंबर टू की बात करते हैं। एक्सेप्शन नंबर टू भी हमारा यहीं पर ही आ जाता है, मैं इसको रब कर देती हूँ। एक्सेप्शन नंबर टू क्या कहता है, आप लोग नोट करते हुए चल रहे हैं ना एवरीवन? चलो एक्सेप्शन नंबर टू कहता है, इसके ऊपर स्टार मार्क करके इसे नोट कीजिएगा कि अगर आपके सब प्रिंसिपल क्लॉज के बाद कोई कंपैरिजन हो रहा हो, प्रिंसिपल क्लॉज के बाद क्या हो रहा हो, कोई कंपैरिजन हो रहा हो, मतलब शब्द कौन सा यूज हो रखा हो, then use हो रखा हो। एक्सेप्शन नंबर टू क्या कहता है कि जब भी कोई कंपैरिजन हो रखा होता है या फिर जो वर्ड है T H A N than use हो रखा होता है, तो उस केस में आपका ये रूल जो है अप्लाई नहीं होता है। This rule is not applicable in that case. तो उस केस में हम क्या करते हैं, उस केस में हम किसी भी tense में बना सकते हैं। We can make it in any tense, कोई भी tense उस केस में चल सकता है। इसको हम बोलते हैं एक्सेप्शन। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सेंटेंस लिखा, ही थॉट या फिर He liked her more than I like her. He liked her more than I like her. ये पास्ट में था, लेकिन यहाँ पे हमने past tense का इस्तेमाल नहीं किया, यहाँ पे हमने present tense का इस्तेमाल किया। क्यों यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ tenses नहीं लगा? सीक्वेंस ऑफ tenses यहाँ पे इसलिए नहीं लगा क्योंकि यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा था। तो जब भी कंपैरिजन होगा वहाँ पे सीक्वेंस ऑफ tenses एप्लीकेबल नहीं होगा। इसका मतलब प्रिंसिपल क्लॉज किसी भी tense में हो, subordinate clause, sorry principal clause अगर पास्ट में हो तो सबॉर्डिनेट क्लॉज किसी में भी हो सकता है। I like हर भी सही है, I like हर भी सही है, I liked हर भी सही है, I will like हर भी सही है। All of them are correct. I like her भी लिख सकते हो, I liked हर भी लिख सकते हो और I will like हर भी लिख सकते हो। You can write any one of them. Clear concept? सभी को एक्सेप्शन नंबर टू क्लियर है? कमेंट करके मुझे बताते जाएँगे। एवरीवन, कोई प्रॉब्लम इस इस एक्सेप्शन में? चलिए, तो ये था हमारा कॉन्सेप्ट नंबर टू। अब आ जाते हैं कॉन्सेप्ट नंबर थ्री पे। कॉन्सेप्ट नंबर थ्री हमने ऑलरेडी tenses में अभी पढ़ा हुआ है। ये कॉन्सेप्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कॉन्सेप्ट बताता है कोई इमेजिनेशन की बात। इमेजिनेशन का मतलब क्या है? वो चीज़ अभी सच नहीं है, वो हमारी इमेजिनेशन में है। तो ये कॉन्सेप्ट नंबर थ्री कहता है कि जब भी हम प्रेजेंट टाइम की बात करते हैं, मैंने लिखा he thinks as if she dash the queen, या फिर she thinks as if she dash the queen. इसी सेंटेंस को अगर मैं यहाँ पे थिंक्स की जगह थॉट कर देती, she thought as if she dash the queen, तो एज if की जगह एज दो भी लगा सकते हो। एज if और एज दो दोनों का मीनिंग बिल्कुल सेम होता है। तो ये कॉन्सेप्ट नंबर थ्री क्या कहता है सीक्वेंस ऑफ tenses का, कि अगर आप प्रेजेंट टाइम की बात कर रहे हो, अगर आपका मेन क्लॉज प्रेजेंट में है तो यहाँ पे आप सिंपल past tense का इस्तेमाल करोगे। तो she thinks as if she were the queen, वो ऐसा सोचती है जैसे कि वो क्वीन होती। और अगर आपका मेन क्लॉज पास्ट में है तो यहाँ पे आप past perfect tense का यूज करोगे। इसका मतलब as if she had been the queen.
तो अगर आपका मेन क्लॉज या प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में है और अगर एज if लिखा हुआ है तो सिंपल past tense का यहाँ पे यूज होगा। और अगर आपका मेन क्लॉज पास्ट का है और एज if या एज दो लगा हुआ है तो यहाँ पे past perfect tense का इस्तेमाल होगा। This is concept number three of sequence of tenses. कोई दिक्कत कॉन्सेप्ट नंबर थ्री में? He behaved as if he were the prime minister. He, he behaves as if he were the prime minister. He behaved as if he had been the prime minister. अगर behaves था तो वर आया, behaved था तो had been आया। कोई दिक्कत इस कॉन्सेप्ट में? Anyone, any doubt? चलिए अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं सीक्वेंस ऑफ tenses के, and that is, that, that is concept number four. Concept number four कहता है कि अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज में आपका जो कंजंक्शन है वो कौन सा आए, लेस्ट आए। सबऑर्डिनेट क्लॉज में आपका कंजंक्शन लेस्ट आए तो आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। वो दो ऑप्शंस कौन से अवेलेबल होते हैं कि अगर आपका कंजंक्शन लेस्ट आया कि या तो आप शुड लगाओ या फिर आप नॉर्मल simple present tense रखो, मतलब कोई भी मॉडल वर्ब ना लगाओ। फॉर एग्जाम्पल वर्क हार्ड, या तो इसको करो लेस्ट यू शुड फेल, मेहनत कर लो अन्यथा तुम फेल हो जाओगे। लेस्ट का मतलब क्या होता है, अदरवाइज, अन्यथा। या फिर कुछ भी मत लगाओ, या फिर लिखो work hard lest you fail. तो आपके पास ये दो ऑप्शंस हैं, इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है लेस्ट के साथ लगाने के लिए। तो जब भी लेस्ट लगा हुआ होगा आपके सबऑर्डिनेट क्लॉज में तो आप वहाँ पे या तो शुड लगाओगे या फिर कोई भी मॉडल वर्ब नहीं लगाओगे। May, might, can, could, will, would कुछ भी नहीं लग सकता है। You can not use any one of them, इनमें से कोई भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, या तो शुड लगाओगे या फिर सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाओगे। क्लियर कॉन्सेप्ट नंबर फोर सभी को क्लियर है कॉन्सेप्ट नंबर फोर? तो ये हमारे सारे के सारे सीक्वेंस ऑफ tenses के कॉन्सेप्ट थे। एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं, सभी लोग रिवाइज करेंगे और फिर हम क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे आज। तो सीक्वेंस ऑफ tenses को एक बार जल्दी से मैं समरी बता देती हूँ आप लोगों को। फर्स्ट था कि अगर जो आपका प्रिंसिपल क्लॉज है, if the principal clause present में है या फ्यूचर में है तो जो सबॉर्डिनेट क्लॉज है वो प्रेजेंट में भी हो सकता है, पास्ट में भी हो सकता है और फ्यूचर में भी हो सकता है। दूसरा कॉन्सेप्ट था कि अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है तो आपका सबॉर्डिनेट क्लॉज सिर्फ और सिर्फ पास्ट में हो सकता है। इसके दो एक्सेप्शंस थे। एक एक्सेप्शन था जब यूनिवर्सल ट्रूथ हो, फैक्ट हो, हैबिट हो या प्रोवर्ब हो, और दूसरा एक्सेप्शन था जब T H A N then लगा। तीसरा कॉन्सेप्ट था अगर प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में है और अगर एज if लगा है या एज दो लगा है तो वहाँ पे आप W E R E were use करोगे। और अगर प्रेजेंट प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है और अगर एज if लगा हुआ है या एज दो लगा हुआ है तो आप हैड बीन का इस्तेमाल करोगे। फोर्थ था, यहाँ पे लिख रही हूँ फोर्थ वाला, कि अगर लेस्ट लगा हुआ है तो या तो शुड लगाओगे या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाओगे। सभी को क्लियर है sequence of tenses? Everyone? So this is the entire summary जो अभी तक हमने सीक्वेंस ऑफ tenses में पढ़ी है। कोई दिक्कत? चलिए let's move to the questions now. Questions पे आ जाते हैं। Errors in the use of tense, आपको बताना है, सेंटेंस को ठीक करना है। बेसिकली सेंटेंस इंप्रूवमेंट के हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। आपको मैं एक सेंटेंस दे रही हूँ, आप उस सेंटेंस को ठीक करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, आपको वर्ब्स दी हुई हैं, इन वर्ब्स को सही कीजिए। He finish his work before Raja. राजा ने उसको बुलाया, उससे पहले उसने अपना काम पूरा कर लिया। बिफोर लगा हुआ है तो जो काम पहले होता है उसके केस में हम past perfect tense use करते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा? He had finished his work. जो काम बाद में होता है उसके केस में हम सिंपल past tense यूज करते हैं। यहाँ पे क्या आएगा? Called. So he had finished his work before Raja called for him. चलिए very good. Next question, had you been to Delhi I had also gone there. Had you been to Delhi, had से स्टार्ट होता है तो कंडीशनल सेंटेंस होता है बेटा। तो ये क्या है हमारा? कंडीशनल सेंटेंस है। और कौन से tense में कंडीशन है? कंडीशन past perfect tense में है। गोल्डन रूल नंबर थ्री क्या कहता है? गोल्डन रूल नंबर थ्री कि अगर कंडीशन पास्ट में हो तो यहाँ पे क्या लगाते हैं? Would plus have plus V three. तो I would have also gone there. अगर तुम दिल्ली में होते या तुम दिल्ली गए होते तो मैं भी वहाँ गया होता। So had you been to Delhi I would have also gone there. कोई दिक्कत किसी को? Anyone, any problem? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। tenses में कॉन्फिडेंस आ रहा होगा आई होप सभी को। Everyone is gaining confidence in tenses, yes और no? Geeta suffer from fever since today. Since लगा हुआ है, टाइम के बारे में बता रहा है, तो कौन सा tense यूज होता है? या तो परफेक्ट tense यूज होगा या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense यूज होगा। तो दो तरीके से कर सकते हो, Geeta has suffered from fever या Geeta has been suffering from fever. Geeta को फीवर आ रखा है आज से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सेंटेंस तो जाना पहचाना लग रहा होगा, आंसर बताइए। द पेशेंट डॉक्टर के आने से पहले मर गया, जो काम पहले हो गया है, past perfect. The patient had died, doctor बाद में आया है, simple past, before the doctor came. The patient had died before the doctor came. Doctor के आने से पहले पेशेंट ऊपर जा चुका था। Next question, answer. The pickpocket, चोर को अरेस्ट कर लिया गया और उसकी पॉकेट्स को सर्च किया गया। वर सर्च्ड, पैसिव वॉइस है, किसी के द्वारा कोई काम किया गया, सिंपल past tense, मतलब क्या आएगा? वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो पिक पॉकेट को अरेस्ट किया गया और उसकी पॉकेट्स को सर्च किया गया। Next one, Hinduism is in existence. Hinduism existence में बहुत लंबे टाइम से, फ्रॉम टाइम इमेमोरियल, कोई चीज पास्ट से अब तक चली आ रही है, मतलब टाइम के बारे में बता रहे हैं। कौन सा tense यूज होगा? या तो परफेक्ट tense यूज होगा, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस तो हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे कोई वर्ब तो है ही नहीं, एक्शन तो यहाँ पे कोई हो ही नहीं रहा। तो Hinduism has been in existence, Hinduism बना हुआ है कब से? बहुत लंबे टाइम से। टाइम इमेमोरियल मीन्स बहुत पुराने टाइम से हिंदुइज्म एग्जिस्टेंस में है। Next question, I asked him, मैंने उससे पूछा कि वो ओपन फील्ड में वैसे क्यों चला गया था। पूछा मतलब कोई काम उससे पहले हुआ था, पूछा बाद में होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा? I asked him why he had walked forward in the open field I like that. मैंने उससे पूछा कि वो ऐसे फील्ड में ऐसे आगे क्यों चला गया था। He, why he had walked forward in the open field like that. कोई दिक्कत किसी को भी? जस्ट वन सेकेंड। हाँ चलिए next question. I have never and will never misunderstand you. क्या एरर है? हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, वो तो है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या आएगा? I have never misunderstood, मैंने ना तुम्हें कभी गलत समझा है और ना कभी आगे समझूँगी। तो I have never misunderstood, which what is the mistake? Have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है ये तो है, लेकिन हैव के साथ जो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है वो नहीं है, तो यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अगला question, tell me the answer. I have passed the BTech examination in 1981. Past point of time दिया गया है, पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम दिया गया है, तो कौन सा tense आएगा? सिंपल पास्ट। तो I passed the BTech examination in 1981, मैंने बीटेक एग्जामिनेशन 1981 में पास किया, हैव नहीं आएगा। Next question, had she worked hard, she conditional sentence है, अगर उसने मेहनत की होती, कंडीशन है, कौन से tense में कंडीशन है? पास्ट परफेक्ट में कंडीशन है, तो रिजल्ट में क्या आएगा? Would plus have plus V three, तो she would have succeeded, अगर उसने मेहनत की होती तो वो सक्सेसफुल हो गई होती। She would have succeeded. I hope सभी को कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर हो रहे हैं, एवरीवन, अब तो रट गए होंगे सारे कॉन्सेप्ट्स। चलिए next question, He shall be punished, shall के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो कंडीशन कौन से tense में आएगी? Golden rule number one, simple present tense में। तो यहाँ पे क्या आएगा? इफ ही रीचेस लेट, अगर वो देर से पहुँचता है तो उसको पनिश किया जाएगा। If he reaches late he shall be punished. Next question, if wishes were horses, condition कौन से tense में है? सिंपल पास्ट। अगर विशेस हॉर्सेस होते तो जो बेगर्स हैं वो उनके ऊपर राइड करते। तो यहाँ पे क्या आएगा? या तो वुड कर दो, माइट भी कर सकते हो, लेकिन मॉडल फॉर्म की प्रेजेंट, मॉडल वर्ब की प्रेजेंट फॉर्म नहीं आ सकता, पास्ट फॉर्म आएगा। Beggars would ride, beggars might ride. अगला क्वेश्चन, ठीक कीजिए इसको, सीक्वेंस ऑफ tenses लगाइए। I ran there, main clause past में है, मेन क्लॉज पास्ट में है तो सबॉर्डिनेट क्लॉज भी किस tense में होगा? पास्ट में होगा। तो यहाँ पे क्या आएगा? I might meet his friend, मैं वहाँ से भागा जिससे कि मैं उसके फ्रेंड से मिल सकूँ। I might meet his friend. Main clause past में होता है तो सबॉर्डिनेट क्लॉज भी पास्ट में ही होता है, राइट। अगला क्वेश्चन, फॉर टेन इयर्स लिखा हुआ है। जब भी सिंस ऑफ फॉर टाइम के बारे में बताते हैं तो यहाँ पे tense कौन सा यूज होता है? या तो परफेक्ट होता है या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होता है। ये जो नोइंग वर्ड होता है ना, इसको हम ना ही कॉन्टिन्यूअस tense में यूज करते हैं ना ही परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense में यूज करते हैं। इसका मतलब यहाँ पे परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense नहीं आ सकता, तो यहाँ पे परफेक्ट tense आएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा? I have known mister Rakesh, मैं मिस्टर राकेश को जानता हूँ दस साल से। नोइंग को हम नहीं यूज करते किसी भी कॉन्टिन्यूअस tense में। तो I have known mister Rakesh for ten years. Next question, the police already catch the thief, already लिखा हुआ है, ऑलरेडी लगता है और टाइम एक्शन कंप्लीट हो चुका होता है, तो tense कौन सा लगाते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट। तो यहाँ पे क्या आएगा? The police have already, have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। The police have already caught the thief, police ने ऑलरेडी चोर को पकड़ लिया है। Next one, Caught की स्पेलिंग बेटा C A U C H T. अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। The teacher told the students, teacher ने स्टूडेंट्स को बताया, प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी पास्ट में ही होना चाहिए, लेकिन ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि सन और मून जो है आसमान की लैम्प्स हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो यहाँ पे क्या आएगा? Simple present tense. Simple present tense का मतलब क्या है? यहाँ पर आर आएगा। कॉन्सेप्ट नंबर टू का ये एक्सेप्शन है। The teacher told the students, teacher ने स्टूडेंट्स को बताया कि जो सन है और जो द मून है वो स्काई के लैम्प्स हैं। अगला question, if he am you he would do it right away. He would do it right away, would के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग रही है, मतलब जो रिजल्ट है उसमें वुड प्लस we one है, तो यहाँ पे कौन सा tense यूज होगा? यहाँ पे जो tense यूज होगा वो सिंपल पास्ट होगा। तो क्या आएगा? If he were you, अगर वो तुम्हारी जगह होता या अगर वो तुम्हारी प्लेस पर होता तो वो उसे तुरंत कर देता। He would do it right away, तो ही एम यू नहीं आएगा, क्या आएगा? If he were you. Conditional sentence, golden rule number two. Next question, she lived in Japan for two years before the earthquake occurred. Earthquake आने से पहले उसे वो जापान में दो साल रही थी। अर्थक्वेक आने से पहले, अर्थ जो काम ज़्यादा पुराना होता है वो काम past perfect tense में आता है। दो एक्शंस हैं, जो कम पुराना है वो सिंपल पास्ट में, जो ज़्यादा पुराना है पास्ट परफेक्ट में। तो यहाँ पे क्या आएगा? She had lived in Japan for two years, वो जापान में दो साल रही अर्थक्वेक के आने से पहले। हैज नहीं आएगा, हैड आएगा बेटा, पास्ट परफेक्ट। अगला question, a very easy question, tell me the answers. Did I wrote that letter? नहीं, डिड के साथ तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। क्या आएगा? Did I write that letter, क्या मैंने वो लेटर लिखा था? Next question, you spoke as though, as though लगा हुआ है, ये पास्ट में है, तो यहाँ पे क्या आएगा? Had been. You spoke as though you had been very angry, तुम ऐसे बोले थे जैसे तुम बहुत ज्यादा गुस्से में थे।
You had been very angry. जब भी एज दो लगा हुआ होता है, मेन क्लॉज पास्ट में होता है, तो यहाँ पे हम क्या यूज करते हैं? हैड बीन यूज करते हैं। Sequence of tenses concept number 3। अगर यहाँ पे स्पीक लिखा होता तो यहाँ पे वर आता, स्पोक लिखा हुआ है इसलिए क्या आया है? हैड बीन आया है। Next question, he will, he will kill the dog before you bring a rifle. देखो अब इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से समझना। अगर दो एक्शंस हैं, दोनों एक्शंस फ्यूचर के हैं, तुम राइफल लाओगे उससे पहले वो डॉग को मार चुका होगा और वो एक्शन कंप्लीट हो गया होगा, तो यहाँ पे जो tense आता है वो फ्यूचर परफेक्ट tense आता है। और अगर बिफोर लगा हुआ हो, tense कौन सा लगाते हैं? फ्यूचर परफेक्ट। हमेशा याद रखना, तुम राइफल लाओगे उससे पहले वो डॉग को मार चुका होगा, कोई काम जो फ्यूचर में कंप्लीट हो गया होगा, तुम्हारे राइफल से पहले, ऐसा राइफल लाने से पहले वो चीज़ हो चुकी होगी, तुम्हारे पढ़ने से पहले वो पढ़ चुका होगा, तो उस केस में जो tense यूज होता है वो कौन सा होता है? फ्यूचर परफेक्ट tense यूज होता है। तो यहाँ पे क्या आएगा? He will have killed the dog. What will come? He will have killed the dog. वो डॉग को मार चुका होगा तुम्हारे राइफल लाने से पहले। तो अगर दो फ्यूचर के एक्शंस हैं जो कम, और वो एक्शन अगर कंप्लीट हो चुका होगा किसी एक्शन से पहले, तो वहाँ पे जो हम tense यूज करते हैं वो फ्यूचर परफेक्ट tense होता है। वुड have नहीं, will have. Future perfect tense में will plus have plus V three use करते हैं बेटा। Yes, he will have killed the dog before you bring a rifle. Next question, same question है। This rumour, ये जो अफवाह है ये फैल चुकी होगी, तो क्या आएगा? This rumour will have spread through the town before you make efforts to check it. तुम्हारे एफर्ट्स करने से पहले ये फैल चुकी होगी, मतलब फ्यूचर परफेक्ट tense. तो क्या आएगा? Will have spread, ये अफवाह फैल चुकी होगी, तो क्या लगाएँगे? विल और शैल प्लस have plus verb की थर्ड फॉर्म। मीन्स कौन सा tense बेटा? Future perfect tense. Which tense will we use? We will use future perfect tense, right? Next question, Why he went there yesterday, क्या आएगा? क्वेश्चन है भाई, सिंपल past tense के क्वेश्चन में क्या करते हैं? Why did he go there yesterday, did लगाते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं जब भी सिंपल past tense का क्वेश्चन बनाना होता है तो। Why did he go there yesterday, वो वहाँ कल क्यों गया था। अगला question, you were talking, past है तो यहाँ पे क्या आएगा? As if she had been a millionaire. जब भी एज इफ लगाओ, एज दो लगाओ, ये पास्ट में हो तो यहाँ पे क्या लगाते हैं? हैड प्लस बीन लगाते हैं। तो you were talking as if she had been a millionaire, sequence of tenses concept number 3। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब तक हम इस जगह पहुंचेंगे वो अपना ब्रेकफास्ट कर चुकी होगी। By the time we reach this place she would have, यहाँ पे हर आएगा, she would have taken her breakfast. जब तक हम यहाँ पहुंचेंगे वो ब्रेकफास्ट कर चुकी होगी, कोई काम कंप्लीट हो चुका होगा। By the time we reach here she would have done it, कोई काम कंप्लीट हो चुका होगा। विल भी सही है यहाँ पे, she will have done it, she would have done it. Would का मतलब यहाँ पे पास्ट नहीं है, वुड का मतलब यहाँ पे क्या है, उस बात के चांसेस हुए होंगे। Would is also correct and will is also correct. Next question, Yash was unhappy, Yash नाखुश था, एज दो लगा हुआ है, ये पास्ट में है तो यहाँ पे क्या आएगा? Past perfect, as though he had fallen from a high social position. Yash नाखुश था जैसे कि वो एक हाई पोजीशन से गिरा हो। एज दो पास्ट है तो यहाँ पे क्या आएगा? हैड प्लस वर्ब की third form. Next question, had been तब लगाते हैं बेटा जब हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। वहाँ पे कोई वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं थी इसलिए बीन लगाया था, हैड बीन हैड बीन लगा रहे थे। वहाँ पे वर्ब थी फॉल, इसलिए फॉल की थर्ड फॉर्म फॉलन लगाएँगे।
When I went to meet him, जब मैं उसे मिलने गई थी वो कुछ कर रही थी, व्हेन लगा हुआ है। जब मैं उसे मिलने गई थी वो सो रहा था, जब मैं उसे मिलने गई थी वो अपना काम कर रही थी, एक्शन पास्ट का कॉन्टिन्यूसली हो रहा था, तो क्या आएगा? When I went to meet him she was working in his garden, वो उसके गार्डन में काम कर रही थी। जब मैं उससे मिलने गई थी तो कोई शी थी जो उसके गार्डन में काम कर रही थी। She was working in the garden. Had work नहीं आएगा। जब व्हेन लगाते हैं उस पॉइंट ऑफ टाइम पे वो काम लगातार चल रहा था, पास्ट का पॉइंट है और वो काम लगातार चल रहा था, तो कौन सा tense लगता है? पास्ट कॉन्टिन्यूअस tense लगता है। तो क्या आएगा? She was working. अगला question, he was so lame, main clause past में, सबऑर्डिनेट क्लॉज किस tense में होगा? मेन क्लॉज पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी पास्ट में ही होगा। That he could hardly walk, वो इतना ज़्यादा कमज़ोर, इतना ज़्यादा उसके पैर इतने ख़राब हो गए थे कि वो वॉक भी नहीं कर पा रहा था। कैन नहीं आएगा, कुड आएगा। ये पास्ट है तो यहाँ पे भी पास्ट आएगा। Past of can is what? Past of can is could. Next question, अच्छा इसका तो आंसर ही मिल गया आप लोगों को। चलिए, सो आज के पूरे के पूरे सेशन में क्या-क्या मार्क्स रहे सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। एक क्वेश्चन दे रही हूँ, आप लोग मुझे उसका आंसर देंगे। We eat so that we dash live. सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर देंगे कि यहाँ पे कौन सी वर्ब आएगी। I hope आप लोगों को फाउंडेशन बैच में चीज़ें समझ में आ रही हैं, आप सारे क्लासेस को फॉलो कर रहे हैं। tenses को मैं नेक्स्ट सेशन में कंप्लीट करवा दूंगी। tenses के हमने सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ लिए हैं। अब कुछ एडवांस लेवल क्वेश्चंस मुझे आप लोगों को करवाने हैं जो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगी। ठीक है, तो आज का सेशन एंड करते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो मेरे बैचेस को लेके, परफेक्शन को लेके, फाउंडेशन कोर्स को लेके, बुक्स को लेके, तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे पूछ सकते हैं। So this is my WhatsApp number, आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करके या कॉल करके पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो मेरी क्लासेस को लेके, बुक्स को लेके, किसी भी तरह की, कमेंट में मुझे आंसर ज़रूर बताइएगा इस क्वेश्चन का। और अब हम मिलेंगे कल सुबह सात बजे एडिटोरियल एनालिसिस के साथ। कोई दिक्कत, कोई क्वेरी किसी को? I hope नहीं है, किसी भी स्टूडेंट को कोई भी क्वेरी नहीं है। तो आज का सेशन एंड करते हैं। जो मेरी बुक्स हैं उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी की सारी बुक्स के लिंक्स भी आप लोगों को दे रखे हैं। तो आज का सेशन एंड कर रहे हैं, तीन सेंटेंसेस सभी लोग मिलके बोलेंगे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, इंग्लिश विद Nimisha Bansal पे।
सो, आज का सेशन एंड कर रहे हैं। तीन सेंटेंस सभी लोग मिलके बोलेंगे। One two three and go. English is a very easy language. I am very good at English and I'll definitely get my dream job. Thank you everyone. Bye bye. Take care. Stay blessed. Tata. जिन बच्चों की इंग्लिश वीक है वो मेक श्योर करेंगे आप परफेक्शन 2.0 का एक सिंगल सेशन भी मिस ना करें। परफेक्शन 2.0 आप सभी के लिए बहुत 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 यूजफुल है। It's a very very useful batch for each and every one of you. उसका एक सिंगल सेशन भी आपको किसी भी हालत में मिस नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको क्लासेस कैसी लग रही हैं, जो मैं मेहनत कर रही हूँ, जो मेरी टीम पूरी की पूरी मेहनत कर रही है, आपको कंप्लीट grammar पढ़ा रही है यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट इस यूट्यूब चैनल पे। आपको एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं यानी समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप सभी के कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। चलिए ओके, बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं कल क्लासेस में।